इस वीडियो में हम जानेंगे MI के फोन में, वीडियो प्ले करने पर फाइल मेनेजर खुल जाता है, इस प्रोब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, तो सबसे पहले हम गेलरी को ओपन करते हैं, और यहां पर हम कोई भी वीडियो प्ले करके दे तो आप देख सकते हैं, जैसे ही हमने प्ले बटन पर क्लिक किया, तो यहाँ पर फाइल मेनेजर खुल रहा है, तो अभी हम इसे ठीक करेंगे, तो उसके लिए आपको फोन की सेटिंग में जाना होगा, यहाँ पर आपको निचे स्क्रॉल करना है, उसके बाद आपको एप्स पर क्लिक करना होगा, और यहाँ पर आपको मेनेज एप्स पर क्लिक करना है, उसके बाद आपको उपर तिंग डोट पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको डिफार्थ एप्स पर क्लिक करना होगा, और यहाँ पर आपको प्ले विडियो पर क्लिक करना होगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अभी यहाँ पर File Manager सिलेक्ट है, तो आपको इसे हटा कर कोई भी वीडियो प्लेयर को सिलेक्ट करना होगा, आप गेल्री को या फिर AimX प्लेयर को सिलेक्ट कर सकते हो, तो अभी हम गेल्री पर क्लिक करते हैं, तो यह सिलेक्ट हो जाएगा, उसके बाद आ आपको बेक आना होगा, तो अभी हम फिर से वीडियो प्लेयर करके देखते हैं, तो आप देख सकते हैं, यह वीडियो प्लेयर हो गया है, और File Manager नहीं खुल रहा है, तो बस इस वीडियो में इतना ही.